मैं मौजूद हूँ इस समय जंतर मंतर पर। आज हमारे साथ मौजूद हैं सर्वधर्म संसद, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सभी धर्मों को लेकर साथ चलने वाले सर्वधर्म संसद के संयोजक सुशील महाराज जी। सुशील जी, सबसे पहले तो स्वागत आपका। आज यहाँ जंतर मंतर पर आने का मकसद?
हमारा मकसद ये था कि जो समस्या हमने एक साल पहले जो इस देश में आई थी मणिपुर प्रॉब्लम, उसको फिर कुछ लोगों ने गवर्नमेंट से आ, ये डिमांड की है कि उसको प्रायोरिटी बेसिस पे देखा जाए। हम उस आ, उसको क्योंकि शुरुआत हमने की एक साल पहले, तो वो शुरुआत जो है हमारी चल रही है, मगर वो मीडिया के माध्यम से और माध्यम से आती नहीं है। समस्या का समाधान बीच में रुक गया हो, सरकार ने रोक दिया हो, मैं ऐसा नहीं मानता। धीरे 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 माहौल ठीक हो रहा है कि हम उसके बाद तीन चार बार और गए हैं। तो ये जो समस्या है हमारी, तो हमने प्रधानमंत्री जी से ये स्वागत करते हुए कि नई सरकार का स्वागत करते हैं, हमने एक मांग की है कि नई सरकार के आने के बाद सबसे पहले जो धर्म के नाम पर हिंसा हो रही है मणिपुर की, उसका एक साल पूर्ण हो रहा है। हम ये चाहते हैं इसको प्रायोरिटी बेसिस पर ये आग पूरे भारत में ना फैल जाए, इसको समझने की ज़रूरत है। इसलिए हम चाहते हैं कि वो जो मणिपुर इशू है, जो आपस में नहीं लड़ रहे हैं, हम देख के आए हैं, कुछ लोगों की लड़ाई है, किसी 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 के वेस्टर्न इंटरेस्ट हैं, असलियत क्या है ये समझ में नहीं आ रही। तो उसमें जब सब फेल हो जाते हैं तो ईश्वर को मानने वाले, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, पारसी हो, बौद्ध हो, उन सबका ये कर्तव्य हो जाता है धार्मिक लोगों का कि जो ईश्वर से प्रार्थना करें कि यहाँ माहौल ठीक हो। वो प्रयास हमने किया है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी को आज मणिपुर दिल्ली से विदेश यात्रा जाना है इटली पर, तो आज यहीं उन्होंने कहा कि आप ज्ञापन भिजवा दीजिए, वो वहाँ रिसीव हो गया है और उसके बाद वो आकर हमें समय देंगे, हम सुझाव देंगे कि किस तरह से शांति हो रही है, क्योंकि ऑलरेडी हम काम कर रहे हैं। भारत की भारतीय सर्वधर्म संसद जाति, धर्म और किसी राजनीतिक दल का हिस्सा नहीं है, एक स्वतंत्र बॉडी है जहाँ इंसानियत के लिए धार्मिक लोग, ईश्वर को माने लोग काम कर रहे हैं। उसी दिशा में वापस इस मूवमेंट को ये प्रेशराइज करने की ज़रूरत है कि इसमें एक माहौल पैदा किया जाए ताकि ये आग देश के दूसरे भागों में नहीं फैले। इसलिए हमने सर्वधर्म सर्व जो पार्टी है उनकी मीटिंग के लिए बोला था, वो हुई भी थी और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा बुरा जो आया होगा वो चल रहा है। हम अपनी दिशा में चल रहे हैं, हम काम कर रहे हैं और काम करते रहेंगे। और सरकार से कहा है कि जहां आप उपयुक्त समझें, जहां कोई नहीं जा सकता, मिलिट्री नहीं पहुंच सकती, कोई सद्भाव के नहीं जा सकता, वहां हम भारतीय सर्वधर्म संसद के हम सारे धर्म गुरु वहां जाने के लिए तैयार हैं, अपनी सेना सेवाएं देने के लिए तैयार हैं। ये मुख्य हमारा ये है, मगर इस इशू को सबसे पहले उठाया जाए, ये हमारी डिमांड है।
स्वाभाविक तौर पर, क्योंकि सर्वधर्म समभाव और भी धर्मों के जैन धर्म भी हमारे साथ मौजूद हैं, ये जो समस्या है इसका समाधान आपको क्या लगता है?
देखिए, धर्मात् शांतिर्भवतु, धर्म से शांति की व्यवस्था बहाल की जा सकती है। जब ये मणिपुर में हिंसा भड़की या दंगे भड़काए गए, उस समय जो घटनाक्रम हुआ, तो सबसे पहले भारतीय सर्वधर्म संसद के संज्ञान जब बात आई कि वहाँ पर जाति संघर्ष पैदा हो रहा है और लोग आपस में एक दूसरे की जान ले रहे हैं, तब भारतीय सर्वधर्म संसद के राष्ट्रीय संयोजक परम श्रद्धेय गोस्वामी सुशील जी महाराज साहब ने अपने सभी धर्मगुरुओं को बुलाया और मीटिंग की कि हमें कैसे भी करके मणिपुर में जो हिंसा भड़क रही है उस पर तत्काल शांति के लिए प्रयासरत करना चाहिए, क्योंकि हमारी जो संसद है वो जहाँ भी इस तरह के अशांति या कोई संघर्ष पैदा होता है वहाँ हम सब धर्मगुरु पहुँचते हैं और वहाँ पर शांति व्यवस्था बना रखने के लिए वहाँ की जन सामान्य से अपील करते हैं। मणिपुर भी हम गए, वहाँ की तत्कालीन जो राज्यपाल महोदया थीं श्रीमती अनुसुईया उइके, उनसे जाकर हमने भेंट की और उनको जाकर ज्ञापन भी दिया और उन्होंने तत्काल के जो हालात थे वहाँ पर वो बहुत दर्दनाक थे जो बयान उन्होंने किए। तब से लेकर के आज तक लगभग एक वर्ष होने को है, शांति व्यवस्था अभी तक वहाँ पर पूरी तरीके से नहीं बन पाई है और बा बीच बीच में कई बार वहाँ पर हमले हो रहे हैं। अभी हाल ही में सीएम के काफिले पर हमला हुआ, तो अभी दंगे शांत नहीं हुए हैं। भारतीय सर्वधर्म संसद का यह प्रयास है और तीसरी बार पुनः मोदी सरकार बनी है केंद्र में, तो सबसे पहले जो सौ दिन का जो एजेंडा होता है सरकार में, हमारी संसद का जो अपील है सरकार से वो यही है कि सौ दिन के इस एजेंडे में सबसे जो प्रमुखता है या प्राथमिकता है वो मणिपुर शांति व्यवस्था को बहाल करने के लिए दी जानी चाहिए। सबसे बड़ी बात क्या है, देखिए, जातीय संघर्ष से कभी कोई किसी का भला नहीं होने वाला, लोग आपस में मर रहे हैं, इससे कोई देश का भला नहीं होगा। इस विषय पर राजनीति की आवश्यकता नहीं है, बल्कि धर्म नीति से वहां पर शांति व्यवस्था को बना रखना चाहिए।
बिल्कुल, धर्म नीति, राजनीति, राज को चलाने की नीति और धर्म, धर्म जोड़ता है। जैन साहब, आप भी क्योंकि जुड़े हुए हैं, रूट पे जाके काम कर रहे होंगे, लोगों से मिल भी रहे होंगे, लोगों के बीच में जब जाते हैं तो कैसे आपकी जो दिनचर्या होती है वो किस तरीके से चलती है?
देखिए, जहाँ भी कोई ऐसी स्थिति होती है कि माहौल डिस्टर्ब्ड है, तो हम वहाँ के लोकल लोगों से मिलने की कोशिश करते हैं। सुबह, शाम, दोपहर, जैसा जब मौका मिलता है लोकल लोगों के घर जाकर पानी भी पीते हैं, लोकल लोगों के घर जाकर उनसे उनकी समस्या सुनते हैं, संवाद करते हैं और फिर रूट कॉज निकालने की कोशिश की जाती है कि यहाँ पर एक्चुअली ग्राउंड लेवल पर क्या चल रहा है, और जो कि कई बार सरकारें नहीं देख पाती हैं या एडमिनिस्ट्रेशन नहीं देख पाती है या एडमिनिस्ट्रेशन से लोग शेयर नहीं करते हैं। तो एक इमोशनल बॉन्डिंग बनाने की ज़रूरत होती है, चाहे वो किसी भी पक्ष का व्यक्ति हो। जब आप उनसे इमोशनली कोई एक बॉन्डिंग बना लेते हैं तो फिर वो आपसे खुल के बात करते हैं, तो फिर वो आपको अपनी एक्चुअल समस्या बताते हैं जिसे आप आगे ले जा सकते हैं और फिर जिससे आप उस समस्या को सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी सरकार की मदद लेके, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की मदद लेके या लोकल किसी एमएलए या एमपी की मदद लेके।
भावनात्मक लगाव जो है वो जोड़ता है कई बार। खान साहब, मैं आपसे भी एक बस वही मेरा सवाल जो मैंने अभी जैन साहब से किया कि जब आप किसी व्यक्ति के पास जाएं और बहुत वो आक्रामक हो तो उसे न्यूट्रल करने के लिए क्या करेंगे?
देखिए, बहुत अच्छा एक शायर का शेर है कि उनका जो पैगाम है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। तो मोहब्बत का जो रास्ता होता है और मोहब्बत के जब दिल में होती है तो वो वाणी से निकलता है, बातों से उसका इजहार होता है। तो मोहब्बत ही एक तरीका होता है किसी को नर्म करने का। अब जब वहाँ पर हिंसा फैल रही है, आग वहाँ पर लगी हुई है और किसी के घर हम जब जाएं इस नफ़रत के माहौल में, तो वो मीठी बात ही है जो किसी को नर्म कर सकती है। कि इतनी सी छोटी बात समझ में ना आ सकी कि दुनिया को जीत सकते हैं मीठी ज़बान से हम, तो वो मीठी ज़बान ही है जो दिलों में मोहब्बत पैदा कर सकती है। और जहाँ पर मोहब्बत आ जाती है और नफ़रत ख़त्म हो जाती है तो वहाँ पर शांति पैदा हो जाती है। मणिपुर की यही समस्या है, काल है।
बिल्कुल ठीक बात है, संवाद शब्दों के जरिए। फादर, ये जो स्थितियां हैं मणिपुर की, आप क्या मानते हैं कैसे इसका समाधान निकले?
देखिए, ये लोग जो वहाँ मणिपुर में लड़ते हैं वही लोग दिल्ली में रहते हैं और अ, सारे बेंगलोर सारे जगह पर रहते हैं। यहाँ तो प्रॉब्लम नहीं है, एक साथ रहते हैं, एक साथ जीते हैं। तो वो प्रॉब्लम उसको एक चेक करना है, must do go deep into this, क्या है ये प्रॉब्लम मणिपुर का ऐसा नहीं है।
सरकार को क्या करना चाहिए?
That is what one thing is, they, they have to put them together, sit together and find the solution. Together they can find a solution. As they are doing here, they should live there also.
Okay father, आज आप भी आए हैं ज्ञापन लेके, प्रधानमंत्री की तरफ से भी सकारात्मक कुछ ना कुछ मिलेगा, ये जो पूरा एक साल का जो घटनाक्रम रहा है, इस घटनाक्रम के दौरान लोगों से संवाद रहा होगा, वहाँ के लोगों की असली समस्या क्या लगती है आपको?
पिछले एक साल के बीच में काफ़ी मर्तबा मणिपुर भाइयों से और बहनों से काफ़ी बार जो हमारा मेरे पर्सनल लेवल में वार्तालाप हुआ, सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल के सामने बहुत बार कैंडल लाइट मार्च भी हुआ, जहाँ पे उसके बाद व्यक्तिगत रूप से, पर्सनल रूप से उन्होंने हम फादरों से और वहाँ पे आए हुए सभी लोगों से जो धर्म जो धर्म से बिलोंग करते हैं ना, उन सबसे काफ़ी उन्होंने अपना प्रॉब्लम शेयर किया है। लेकिन प्रॉब्लम में इसमें समस्या कहाँ पर उत्पन्न हुई, कुकी कम्युनिटी, मैती कम्युनिटी, कहाँ ये भिड़क हुई, उसके समस्याएं वो इंटरनल एक्सटर्नल काफ़ी चीज़ों का उनका मानना है। लेकिन एक फादर होने के नाते हम कहीं भी, मैं अपने चर्च के लेवल में भी हो, कहीं भी जाता हूँ कोई समस्या का निवारण करने के लिए, मैं सबसे पहले घर में, घर से निकलने से पहले मैं प्रार्थना करके जाता हूँ कि प्रार्थना किए हुए शब्द जो है वहाँ पे ज़्यादा उसको अफेक्ट करेगा। तो हम सबका एक विश्वास है, मेरे फादर होने के नाते मेरे सभी भाई लोग जो है, हम सबका एक विश्वास है, प्रार्थना पूर्वक ईश्वर की जो प्यार मोहब्बत जो ईश्वर ने सिखाया, जो इंसान से वो एक्सपेक्ट करता है, वही वहाँ पे होना चाहिए। सरकार से भी हमारा यही प्रस्ताव है कि the government should sit and talk, और उसमें अगर धर्म सांसदों का भी अगर कोई एक रोल है तो हम खुशी खुशी अपना सभी टाइम को हटाकर हम अपने भाइयों के लिए वहाँ पहुँचने को तैयार हैं विद प्रेयर। Thank you.
उजाले बांट देने से उजाले कम नहीं होते। अगर संवाद के जरिए चीज़ें सुधर सकती हैं तो सर्वधर्म संसद के जो नुमाइंदे हैं उन्हें एक मौका ज़रूर मिलना चाहिए। कैमरा पर्सन अजय के साथ राजकुमार चौधरी, Network10, जंतर मंतर, नई दिल्ली।